दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। आज का सबसे बड़ा सवाल जो कि मैं वीडियो के शुरुआत में ही पूछना चाहता हूं वो ये है कि क्या कभी हमारे देश की मीडिया यानी कि गोदी मीडिया सुधरेगी भी या फिर हमेशा कुत्ते की दुम की तरह टेढ़ी ही रहने वाली है। असल में हुआ क्या कि कल तीन किसान कानूनों को वापस लिया गया सरकार के द्वारा, लेकिन जिस तरीके से किसान कानूनों को वापस लिया गया वो डेफिनेटली पॉइंट ऑफ डिस्कशन, एक नया कानून लाया गया। और जिस तरीके से पिछले साल तीन किसानों के काले कानून लाए गए थे बिना किसी डिस्कशन के, बिना किसी डिबेट के और बिना किसी प्रॉपर वोटिंग के, कल वाला कानून भी उसी तरीके से पास कराया गया। जिसके बाद गोदी मीडिया को मोदी से सबसे बड़ा सवाल यही पूछना चाहिए था कि क्या यह हमारे देश की सरकार के लिए एक नया ट्रेंड बन चुका है इस तरीके से बिल पास कराना, और अगर मोदी सरकार बिल पास कराने में इतनी ही ज्यादा सक्षम है तो क्यों आज तक एक बिल महिला सुरक्षा के लिए पास नहीं कराया गया, क्यों आज तक एक बिल गरीबी हटाने के लिए पास नहीं कराया गया, क्यों आज तक एक भी बिल जो है हमारे देश के युवाओं को नौकरी दिलाने के लिए पास नहीं कराया मोदी सरकार ने। यकीन मानिए ये एक सवाल ऐसा है जो गोदी मीडिया को नरेंद्र मोदी से पूछना चाहिए था, लेकिन गोदी मीडिया वहीं दूसरी तरफ क्या कर रही थी ये आपको आगे चल के दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको दिखाना चाहता हूं क्योंकि जिस तरीके से बिल को पास कराया गया ये चीज डेमोक्रेसी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। और इसी के बाद से कल शाम से एक Democracy Meter जो है सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ पड़ा है, हर जगह पर देखने को मिल रहा है। क्या है ये Democracy Meter और किस तरीके से इस Democracy Meter ने नरेंद्र मोदी की बखियां उधेड़ कर रखी हुई है, पूरी तरीके से उनको एक्सपोज करके रखा हुआ है। आपकी स्क्रीन पर दिखाना चाहता हूं और आपको पूरी तरीके से समझाना चाहता हूं। Democracy Meter, the mint जो कि एक बहुत बड़ा न्यूज पब्लिकेशन है, उन्होंने पूरी रिसर्च करी और एक Democracy Meter बनाने का काम किया है। Democracy Meter के हिसाब से बिल्स रेफर टू, आप देखेंगे लिखा हुआ है bills refer to a parliamentary committee. देखिए बहुत सारे बिल जो होते हैं पास कराए जाते हैं, लेकिन उसमें से बहुत कम बिल्स ऐसे होते हैं जो पार्लियामेंट्री कमिटीज को रेफर किए जाते हैं, संसद के अंदर स्टैंडिंग कमिटीज को रेफर किए जाते हैं। अब बिल अगर पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर किया जाता है उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब यह होता है कि उस बिल के ऊपर एक इन डेप्थ रिव्यू करा जा रहा है, उसके ऊपर इन डेप्थ सवाल पूछे जाएंगे और इन डेप्थ उसमें से पॉइंटर्स निकाल करके उस पर डिस्कशन करने का काम किया जाएगा। अब इसके डेटा के ऊपर थोड़ी सी स्टडी करी गई और उसके बाद क्या निकला, the mint ने आखिरकार क्या अपनी खोज में निकाला। फोर्टींथ लोकसभा यानी कि 2004 से 2009 जब यूपीए वन थी उस टाइम पर कितने बिल्स ऐसे थे जो पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर करे गए, इन डेप्थ रिव्यू के लिए रेफर करे गए, उस पर बड़ी चर्चा करने के लिए उसको रेफर करे गए। 60% बिल्स ऐसे थे जो पास कराए गए जो कि पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर किए गए थे, इन डेप्थ उन पर रिव्यू किया गया था। उसके बाद फिफ्टींथ लोकसभा यानी कि यूपीए टू के टाइम पर यही जो नंबर है ये बढ़ के 71% परसेंट हो चुका जिस टाइम पर दोबारा मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे। उसके बाद जरा आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे यही नंबर जब नरेंद्र मोदी पहली बार प्रधानमंत्री बने तो 71% से सीधा नीचे गिर के 27% पे आ गया। यानी कि नरेंद्र मोदी ने अपने पहले कार्यकाल में जितने भी बिल्स पास कराए उसमें से 27 बिल परसेंट बिल ही ऐसे थे सिर्फ जो कि उन्होंने पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर करने का काम किया, जिसके ऊपर एक प्रॉपर डिस्कशन, प्रॉपर डिबेट हुआ या फिर जिसके ऊपर एक इन डेप्थ रिव्यू करा गया। उसके अलावा जितने भी बिल्स थे उनको ऐसे ही हवा हवाई तौर पे पास करा लिया गया। लेकिन इसके बाद का जो नंबर है वो हमारे Democracy Meter पे एक बहुत बड़ा काला धब्बा है। आगे आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि 12% यानी कि सेवनटीन्थ लोकसभा जो है 2019 के बाद से और अभी तक जो मानसून सेशन गया है, जहां तक इन्होंने रिसर्च करी है, उसमें सिर्फ 12% ऐसे बिल्स थे जो कि पार्लियामेंट्री कमेटी को रेफर करे गए, जिनके ऊपर प्रॉपर डिस्कशन या प्रॉपर डिबेट हुई। उसके अलावा जितने भी बिल्स थे वो इसी तरीके से पास करा लिए गए जिस तरीके से पिछले साल 3 किसानों के कानून पास कराए गए थे और जिस तरीके से कल वाला कानून भी पास कराया गया है, जो कि अपने आप में डेमोक्रेसी के ऊपर, हमारे देश की डेमोक्रेसी के ऊपर बड़े सवालिया निशान खड़े करता है। एक तरफ तो Democracy Meter है, दूसरी तरफ आपसे पूछना चाहता हूं कि आपको याद है आज से ठीक 4 दिन पहले नरेंद्र मोदी ने डेमोक्रेसी के नाम पर, लोकतंत्र के नाम पर क्या ज्ञान पेलने का काम किया था? आप शायद भूल गए होंगे, जरा इस वीडियो को देखिए अपने स्क्रीन के ऊपर।
साथियों, भारत एक संवैधानिक लोकतांत्रिक परंपरा है। राजनीतिक दलों का अपना एक अहम महत्व है और राजनीतिक दल भी हमारी संविधान की भावनाओं को जन जन तक पहुंचाने का एक प्रमुख, प्रमुख माध्यम है। लेकिन संविधान की भावना को भी चोट पहुंची है, संविधान के एक एक धारा को भी चोट पहुंची है। जब राजनीतिक दल अपने आप में अपना लोकतांत्रिक कैरेक्टर खो देते हैं, जो दल स्वयं लोकतांत्रिक कैरेक्टर खो चुके हो, वो लोकतंत्र की रक्षा कैसे कर सकते हैं?
जो दल स्वयं लोकतांत्रिक कैरेक्टर खो चुके हो, आखिरकार वो लोकतंत्र की सुरक्षा कैसे करेंगे? उस टाइम पर मुझे लगा था कि शायद नरेंद्र मोदी जी कांग्रेस की बात कर रहे हैं या फिर विपक्षी पार्टियों की बात कर रहे हैं, लेकिन कल मुझे ये बात समझ आई कि नरेंद्र मोदी जी यहां पर अपनी ही बात करने का काम कर रहे थे।
तालियां होनी चाहिए यार हमारे लिए।
अब जहां पर एक तरफ लोकतंत्र के ऊपर यह ज्ञान दिया गया था, इसके अलावा 17 तारीख को एक और ज्ञान नरेंद्र मोदी ने लोकतंत्र के ऊपर दिया था, जिसके ऊपर सवाल पूछने चाहिए थे गोदी मीडिया को, लेकिन एक भी सवाल नहीं खड़ा किया गया। नरेंद्र मोदी ने 17 तारीख को एक स्टेटमेंट दिया था जहां पर उन्होंने बोला था कि भारत के लिए लोकतंत्र सिर्फ एक व्यवस्था नहीं है, लोकतंत्र तो भारत का स्वभाव है, भारत का सहज प्रकृति है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह बयान था। जहां पर एक तरफ इतने बड़े बड़े ज्ञान देने के काम किया जा रहा था, वहीं कल दूसरी तरफ किस तरीके से बिल पास करा करके लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई गई, आप सब लोगों ने देख लिया। और उसके अलावा किस तरीके से जो Democracy Meter है वही नरेंद्र मोदी को एक्सपोज करता है, यह भी आप लोगों को मैंने दिखाने का काम किया। मैं यहां पर सवाल खड़े कर रहा हूं, लेकिन गोदी मीडिया ना वो कभी सवाल नहीं पूछने वाला। आगे बढ़ना चाहता हूं, आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार गोदी मीडिया इस टाइम पर क्या करने में व्यस्त है। जहां पर एक तरफ किसानों के काले कानून खत्म कर दिए गए, सरकार के ऊपर यह सवाल होना चाहिए था कि आखिरकार इस तरीके से कानून पास क्यों कराए जाते हैं। गोदी मीडिया क्या कर रहा था, गोदी मीडिया उल्टा किसानों से ही सवाल पूछने का काम कर रहा था, उन्हीं के अगेंस्ट, उन्हीं को फिर से डिफेम करने का काम कर रहा था। दिखाना चाहूंगा आपके स्क्रीन पर जी न्यूज का पूरा टाइटल जो कल शो चलाया गया उसका टाइटल है कानून हटे एमएसपी पर अड़े। एक तरफ किसानों की फोटो और दूसरी तरफ राहुल गांधी की फोटो लगाई गई है। ये सिर्फ यहीं तक की कहानी सीमित नहीं है, इसके अलावा आपको एक और दिखाना चाहता हूं, एक और डिबेट का टाइटल जहां पर अमीश देवगन ने डिबेट करी थी, जहां पर बोला गया कि कानून खत्म हंगामा अभी भी जारी। यानी कि अभी भी जो सवाल है वो सरकार से नहीं है कि आखिरकार आपने इस तरीके से बिल पास क्यों कराए, अगर आप करा सकते हैं तो और अच्छे बिल क्यों नहीं लाए जा सकते, अगर आप इतने ज्यादा सक्षम हैं तो आखिरकार देश की जनता के अच्छे दिन क्यों नहीं आ रहे। जहां पर ये सारे सवाल पूछे जाने चाहिए थे, वहीं दूसरी तरफ सवाल जो है वो करे जा रहे थे हमारे देश के किसानों से। इसी के अलावा आपको दिखाना चाहूंगा कि आखिरकार किस तरीके से कल भी हमारे देश की जो ये मीडिया है वो हमारे देश के सुप्रीम लीडर्स को बचाने पर तुली हुई थी। इसलिए मैंने शुरुआत में ये सवाल पूछा कि क्या कभी गोदी मीडिया सुधरेगी या कभी भी नहीं सुधरने वाली। देखिए जरा अपनी स्क्रीन के ऊपर मोहम्मद जुबैर ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है, जहां पर गोदी मीडिया ने एक सर्वे किया था, एबीपी न्यूज ने एक सर्वे किया था ट्विटर के ऊपर, उसके रिजल्ट्स क्या आए और किस तरीके से उनको दिखाया गया। जरा एक बार अपनी स्क्रीन पर देखिए मोहम्मद जुबैर का एक ट्वीट जहां पर बताया गया कि Twitter poll by ABP news account, क्या पर्चा लीक कांड से सीएम योगी की छवि को धक्का लगा है, results on TV show and reverses results on Twitter. Twitter पे क्या रिजल्ट आया एक बार आपको दिखाना चाहता हूं। सबसे पहले ये जब क्वेश्चन पूछा गया एबीपी न्यूज के द्वारा तो ट्विटर पे रिजल्ट में आया कि हाँ 58% लोग बोल रहे थे हाँ धक्का लगेगा, 42% लोग बोल रहे थे कि धक्का नहीं लगेगा। लेकिन गोदी मीडिया ने इसको टीवी पे किस तरीके से दिखाया जरा एक बार देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर। आज का सवाल, पर्चा लीक से सीएम योगी की छवि को धक्का लगेगा क्वेश्चन मार्क। 58% हाँ बोल रहे हैं, लेकिन ग्राफ में 58% को छोटा दिखाया गया है। नहीं बोलने वाले 42% है, लेकिन ग्राफ में 42% को बढ़ा करके दिखाया गया है। यानी कि फिर वही मैनिपुलेशन, फिर वही झूठ बोलना। जरा इसका वीडियो देखिए एक बार।
और अब कौन बनेगा मुख्यमंत्री में ट्विटर पोल। हमने आज ट्विटर पर दर्शकों से सवाल पूछा था, क्या पर्चा लीक कांड से सीएम योगी की सख्त प्रशासक की छवि को धक्का लगेगा? इस ट्विटर पोल में अट्ठावन परसेंट लोगों ने हां में जवाब दिया है, हां धक्का लगेगा। बयालीस फीसदी मानते हैं नहीं, धक्का नहीं लगेगा। तो ये ट्विटर के नतीजे आपके सामने।
अब जहां पर इस लेवल का मैनिपुलेशन, इस लेवल का झूठ हो रहा है सिर्फ नरेंद्र मोदी और योगी को बचाने के लिए, वहां पर डेफिनेटली जनता को तो गुस्सा आएगा ही ना। और इसी गुस्से के चक्कर में कल रुबिका लियाकत की बहुत बुरी तरीके से खटिया भी खड़ी हो गई। आपको जाते जाते एक वीडियो दिखाना चाहता हूं रुबिका लियाकत की, जहां पर रुबिका लियाकत को उन्हीं के हुनकार शो में बुरी तरीके से बेइज्जत किया गया। वैसे तो मैं इस तरीके की चीजों का सपोर्ट नहीं करता, लेकिन यार जिस तरीके से गोदी मीडिया हरकतें करता है ना, डेफिनेटली कोई भी फ्रस्ट्रेट हो जाएगा और लाइव डिबेट में ऐसी ही हरकतें उसके बाद होंगी। जरा जाते जाते देखिए रुबिका लियाकत की बेइज्जती। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो नीचे दिए हुए लाइक के बटन को, सब्सक्राइब के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। साथ ही इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों से शेयर जरूर करिएगा, जिससे कि आने वाले समय में जितनी भी जगहों पर चुनाव होने वाले हैं वहां पर ज्यादा से ज्यादा लोग अवेयर हो पाए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।
नहीं नहीं आपत्ति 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 तो
खाप पंचायत नहीं चल रही है, ये रुबिका लियाकत का हुंकार चल रहा है, ठीक है, और यहाँ पर मैं हुंकार भरती हूँ।
अरे रूबिका लिया, सुनो सुनो सुनो, तेरे जैसे ओंकार बतेरे देखे मैंने, हटिए, क्या बकवास करती है, चल चल।
ठीक है धर्मेंद्र जी, आप मेरी बात सुनिए, सुनिए, आप जैसे, आप जैसे बदतमीजी बिल्कुल नहीं चलेगी।